तो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा एक डरावनी कहानी
के बारे में। गांव का नाम था संध्या कुटी। यह गांव घने जंगलों से घिरा हुआ था और गांव के लोग कहते थे कि रात के समय जंगल में जाना मौत को बुलाने के बराबर है। जंगल में कई रहस्यमय घटनाएं होती थी और लोग उसे चुड़ैलों का इलाका कहते थे।
एक दिन गांव के ही दो दोस्त राजेश और अमन, जो साहसी और थोड़े जिद्दी थे, उन लोगों ने तय किया कि जंगल के इस डरावने राज को जानेंगे। वह रात अमावस्या की रात थी, चारों ओर अंधकार छाया हुआ था। दोनों दोस्त एक टॉर्च और एक छोटी कुल्हाड़ी लेकर जंगल में घुस गए। जंगल में कदम रखते ही सन्नाटा बढ़ने लगा। झींगुरों की आवाज़ें और अजीब सी सरसराहट कानों में गूंज रही थी। दोनों के दिल तेजी से धड़क रहे थे, पर वे आगे बढ़ते गए। थोड़ी देर बाद उन्हें लगा कि कोई उनके पीछे पीछे चल रहा है। जब उन्होंने मुड़कर देखा तो कोई नहीं था। कुछ दूरी पर एक पुरानी टूटी फूटी झोपड़ी दिखी। झोपड़ी से हल्की रोशनी आ रही थी। राजेश ने अमन ने कहा, चलो देखते हैं कि अंदर कौन है। अमन डर रहा था, लेकिन राजेश की जिद के आगे वह झोपड़ी की तरफ बढ़ने लगा। झोपड़ी के पास पहुंचते ही दरवाजा अपने आप चर की आवाज के साथ खुल गया। दोनों लोग सहम गए, लेकिन उन्होंने हिम्मत करके झांक कर देखा। अंदर एक बूढ़ी औरत बैठी थी। उसकी आंखें लाल चमक रही थीं और उसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कान थी। वह बुदबुदा रही थी, तुम्हें बुलाया गया है, अब तुम वापस नहीं जा सकते। राजेश ने चिल्लाकर कहा, हम कौन हैं और हमें किसने बुलाया है? उस औरत ने अपने हाथ ऊपर उठाए और हवा में ताली बजाई। अचानक चारों तरफ आवाजें आने लगीं, कभी बच्चे की रोने की, कभी किसी के हंसने की। अमन ने भागने की कोशिश की, लेकिन उसके पैर जम गए, जैसे किसी ने उसे पकड़ लिया हो। राजेश ने झपटा मारकर अमन को खींचा और दोनों ने भागने की कोशिश की। झोपड़ी के बाहर कदम रखते ही उन्होंने देखा कि पूरा जंगल बदल गया है। पेड़ खून की तरह लाल हो गए थे और हर तरफ अजीब सी परछाई घूम रही थी। भागते भागते राजेश और अमन गांव पहुंचे। उन्होंने जब लोगों को यह कहानी सुनाई तो गांव के बुजुर्ग पंडित सोमेश्वर ने बताया कि वह चुड़ैल कमला थी, जो सौ साल पहले मारी गई थी और लोगों की आत्माओं को अपने साथ ले जाती थी।
अगली सुबह गांव के लोग अमन को ढूंढने गए, लेकिन वह कहीं नहीं मिला। कहते हैं कि अमन की आत्मा जंगल में भटकती रहती है। राजेश भी कुछ दिनों बाद पागल हो गया और हर रात कहता, वो मुझे बुला रही है। उसके बाद से कोई उस जंगल की ओर जाने की हिम्मत नहीं करता। अमावस्या की रात को जंगल से अब भी अजीब सी आवाज़ें आती हैं। कभी कभी अज्ञात चीज़ों को जानने की कोशिश करना आपके लिए विश्वसनीय हो सकता है।